Everyone, welcome and welcome back to my channel. तो आज की क्लास में मैं आपको अंग्रेजी पढ़ना और लिखना बताऊंगी, वो भी स्टोरी के माध्यम से। जी हाँ, एक छोटी सी स्टोरी मैं आपके साथ शेयर करूंगी जिसकी मदद से हम इंग्लिश रीडिंग करना सीखेंगे। तो वीडियो को ध्यान से पूरा देखना जिससे कि एक भी चीज आपसे छूटे नहीं। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की क्लास।
सबसे पहले लिखा है हमारा वाई ए एच, तो वाई को लिखते हैं हिंदी में हम य, और फिर है ए, ए के लिए यहाँ पर अ का इस्तेमाल किया है और अ की कोई मात्रा नहीं होती है, अ की ध्वनि होती है, इसलिए वाई के आगे कोई मात्रा नहीं आएगी, ठीक है। फिर है एच, एच को लिखते हैं हम ह, तो बन गया यह, वाई ए एच यह। फिर है जी ए आर एम आई, जी को लिखते हैं हम हिंदी में ग, और जी के आगे ए है उसके लिए हमने ओ का इस्तेमाल किया है, इसलिए ग पे कोई मात्रा नहीं आई है, ठीक है, क्योंकि अ की कोई मात्रा नहीं होती, अ की ध्वनि होती है, ठीक है। फिर है आर, आर के लिए हम आधे र का इस्तेमाल करेंगे यहाँ पर। फिर है एम, एम को लिखते हैं हम म, और एम के आगे आई है, आई के लिए यहाँ पर हमने बड़ी ई का इस्तेमाल किया है, यानी बड़ी की मात्रा का इस्तेमाल किया है, इसलिए म पे बड़ी ई की मात्रा आ जाएगी, ठीक है। तो बन गया हमारा गर्मी, ठीक है। फिर लिखा है के ए, क, के के लिए हम क लिखते हैं हिंदी में, और के के आगे ए है उसके लिए आ का इस्तेमाल किया है, यानी कि क पे आ की मात्रा आ जाएगी।
फिर है M A U S A M, M को लिखते हैं हम म, और ए यू के लिए औ की मात्रा आ जाएगी म पे। फिर है एस, एस को लिखते हैं हिंदी में स, और उसके आगे ए है, तो ए के लिए यहाँ पर हमने अ का इस्तेमाल किया है, और अ की कोई मात्रा नहीं होती, अ की ध्वनि होती है, इसलिए स के आगे कोई मात्रा नहीं आएगी। फिर है एम, एम के लिए हम क्या लिखते हैं हिंदी में, म लिखते हैं, तो बन गया मौसम, ठीक है। फिर है एच ए आई, एच को लिखते हैं हम ह, और ए आई के लिए हमने आई की मात्रा लगाई है ह पे, तो बन गया है। तो यह, यह गर्मी का मौसम है। आगे देखते हैं ए ए जे, तो डबल ए के लिए हम आ का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, और जे के लिए हिंदी में ज लिखते हैं, तो बन गया आज। फिर है B A H U T, बी को लिखते हैं हम ब और बी के आगे ए है, उसके लिए अ का इस्तेमाल किया है और अ की कोई मात्रा नहीं होती, अ की ध्वनि होती है, इसलिए बी के आगे कोई मात, ब के आगे कोई मात्रा नहीं आएगी। फिर है एच, एच को लिखते हैं हम ह और एच के आगे यू है, यू के लिए छोटे ऊ का इस्तेमाल किया है तो ह पे छोटी ऊ की मात्रा लगाई है। फिर है टी, टी को लिखते हैं हम हिंदी में तो, तो बन गया बहुत, बी ए एच यू टी बहुत। फिर है जी ए आर एम आई, जी को क्या लिखते हैं हम, ग लिखते हैं और जी के आगे ए है उसके लिए अ का इस्तेमाल हुआ है, इसलिए ग पे कोई मात्रा नहीं आई है। फिर है आर, यहाँ पर आर के लिए आधे र का इस्तेमाल किया है। फिर है एम, एम को लिखते हैं म और एम के आगे आई है, उसके लिए हमने बड़ी ई की मात्रा का इस्तेमाल किया है तो बन गया गर्मी, जी ए आर एम आई गर्मी। फिर है एच ए आई, तो एच को ह लिखते हैं और ए आई के लिए आई की मात्रा लगाइए ह पे, तो बन गया है। तो आज बहुत गर्मी है। क्लियर हुआ?
आगे लिखा है के ए एल, के को लिखते हैं हम हिंदी में क और ए के लिए हम अ का इस्तेमाल करेंगे और अ की कोई मात्रा नहीं होती, अ की ध्वनि होती है, इसलिए क के आगे कोई मात्रा नहीं आएगी। फिर है एल, एल को लिखते हैं हिंदी में ल, तो बन गया कल, के ए एल कल। फिर है डी आई एन, डी को लिखते हैं हम हिंदी में द और डी के आगे आई है, उसके लिए छोटी ई की मात्रा का इस्तेमाल किया है। फिर है एन, एन को लिखते हैं न, तो बन गया दिन, ठीक है। फिर है ए यू आर, ए को लिखते हैं, यहाँ पर ए यू के लिए हमने औ का इस्तेमाल किया है, ठीक है, तो औ लिखा, फिर आर के लिए र, तो बन गया और, क्या बन गया और, ठीक है। फिर है आर ए टी, तो आर को लिखते हैं हम र और ए के लिए हमने आ का इस्तेमाल किया है, यानी कि आ की मात्रा लगाई है, ठीक है। तो र पे आ की मात्रा आ गई। फिर टी है, टी को लिखते हैं हम तो, तो बन गया रात, ठीक है। आर डबल ए टी रात भी हो सकता है और आर ए टी रात भी सही है, ठीक है। फिर है डी ओ एन ओ, डी को लिखते हैं हम द और ओ के लिए द पे ओ की मात्रा आएगी। फिर एन है, एन को न लिखते हैं, फिर से एन के आगे ओ है तो फिर से न पे ओ की मात्रा लगा देंगे तो बन जाएगा दोनों। फिर है जी ए आर एम, जी को लिखते हैं हम ग और जी के आगे है ए, यानी और ए के लिए हमने ओ का इस्तेमाल किया है, इसलिए ग पे कोई मात्रा नहीं आई है। फिर है आर आर के लिए यहाँ पर आधे र का इस्तेमाल हुआ है और एम के लिए म का, तो बन गया गर्म, ठीक है। फिर है टी एच ई, और टी एच के लिए थ, थ का इस्तेमाल होता है और ई के लिए हमने ए की मात्रा लगाई है थ पे, तो कल दिन और रात दोनों गर्म थे। आगे है जी ए आर एम आई, जी को लिखते हैं ग, ठीक है, और ए के लिए ओ का इस्तेमाल हुआ है, आर के लिए आधे र का और एम के लिए म का, और एम के आगे आई है उसके लिए बड़ी ई की मात्रा लगाई है, तो बन गया गर्मी, जी आर एम आई गर्मी। फिर है के ई, के के लिए हम क लिखते हैं और ई के लिए ए की मात्रा लगाई है क पे, तो बन गया के। फिर है बी ए डी, बी को लिखते हैं हिंदी में ब और ए के लिए हमने आ की मात्रा का इस्तेमाल किया है तो ब पे आ की मात्रा आ जाएगी। फिर है डी, डी को लिखते हैं हिंदी में द, तो बन गया बाद, ठीक है। फिर है V A R S H A, तो वी के लिए हमने व का इस्तेमाल किया है और वी के आगे ए है उसके लिए ओ का इस्तेमाल हुआ है और ओ की कोई मात्रा नहीं है इसलिए व पे कोई मात्रा नहीं आएगी। फिर आर है, आर को के लिए यहाँ हमने यहाँ पर आधे र का इस्तेमाल किया है। फिर है एस एच, एस एच के लिए यहाँ पर श का इस्तेमाल होगा, षटकोण वाला श, ठीक है। फिर एस एच के आगे ए है तो उसके लिए आ की मात्रा आ जाएगी श पे, तो बन गया Varsha, V A R S H A Varsha. फिर है double A T I, double A के लिए जब भी शुरुआत में डबल ए आता है तो उसके लिए आ का इस्तेमाल होता है, ठीक है। फिर टी है, टी को लिखते हैं हम त, और टी के आगे आई है उसके लिए बड़ी ई की मात्रा का इस्तेमाल किया है तो बन गया आती। फिर है एच ए आई, एच को लिखते हैं ह और ए आई के लिए आई की मात्रा लगाई है ह पे, तो ये बन गया है। गर्मी के बाद वर्षा आती है। क्लियर हुआ? नेक्स्ट है एफ आई आर, एफ को लिखते हैं हम हिंदी में फ और आई के लिए छोटी की मात्रा लगाएंगे फ पे, आर को लिखते हैं र, तो बन गया फिर, एफ आई आर फिर। वाई ए एच, तो वाई को य लिखते हैं और ए के लिए हमने ओ का, ओ का इस्तेमाल किया है और ओ की कोई मात्रा नहीं होती इसलिए वाई के आगे कोई मात्रा नहीं आएगी। एच को लिखते हैं हिंदी में ह, तो बन गया यह, वाई ए एच यह। T H A N D A, T H को लिखते हैं हम ठ और ए एन के लिए यहाँ पर अंक की बिंदी का इस्तेमाल किया है इसलिए ठ पे अंक की बिंदी आ गई। फिर डी है, डी को लिखते हैं ड और डी के आगे ए है उसके लिए आ की मात्रा का इस्तेमाल होगा इसलिए ड पे आ की मात्रा आ जाएगी, तो बन गया ठंडा।
एच ओ, एच को लिखते हैं ह और ओ के लिए ह पे ओ की मात्रा लगा देंगे, ठीक है, वो बन गया हो। जे ए टी ए, जे को लिखते हैं हिंदी में ज और ए के लिए ज पे आ की मात्रा आ जाएगी। फिर है टी, टी को लिखते हैं तो और टी के आगे ए है उसके लिए त पे आ की मात्रा लगा देंगे तो बन गया जाता, जे ए टी ए जाता। एच ए आई, एच को लिखते हैं हम हिंदी में ह और ए आई के लिए ह पे आई की मात्रा लगाएंगे तो बन गया है। फिर यह ठंडा हो जाता है। आगे लिखा है L E K I N, L को लिखते हैं ल और ई के लिए ल पे ए की मात्रा लगाएंगे। फिर क है, के है, के को क्या लिखते हैं, क लिखते हैं और आई के लिए क पे छोटी की मात्रा लगाएंगे। उसके आगे लिखा है एन, एन को लिखते हैं हम हिंदी में न तो बन गया लेकिन, एल ई के I N लेकिन।
यू एस के ई, यू को लिखते हैं उ और एस के लिए स लिखते हैं और फिर के है, के को लिखते हैं हम क और के के आगे ई है उसके लिए क पे ए की मात्रा लगा देंगे तो बन गया उसके, यू एस के ई उसके, ठीक है।
बी ए डी, बी को लिखते हैं ब और ए के लिए ब पे आ की मात्रा का इस्तेमाल हुआ है। फिर है डी, डी को लिखते हैं हम द तो बन गया बाद, ठीक है। फिर है S A R D I Y O N, S को लिखते हैं हम स और ए के लिए हमने ओ का इस्तेमाल किया है और ओ की कोई मात्रा नहीं होती, ओ की ध्वनि होती है, इसलिए स पे कोई मात्रा नहीं आएगी। फिर है आर, आर के लिए यहाँ पर आधे र का इस्तेमाल हुआ है। फिर डी है, डी के लिए द का और डी के आगे आई है उसके लिए छोटी ई की मात्रा लगाई है हमने यहाँ पर द पे, ठीक है। फिर है वाई, वाई को लिखते हैं य और ओ, फिर वाई के आगे ओ है उसके लिए य पे ओ की मात्रा लगा देंगे। फिर है एन, एन के लिए यहाँ पर हमने बिंदी का इस्तेमाल किया है, ठीक है, तो बन गया सर्दियों, S A R D I Y O N सर्दियों। फिर है एम ई I N, इससे बन गया मैं, क्या बन गया मैं। J, J, J Y A D A, तो जे को हम लिखते हैं ज, लेकिन यहाँ पर आधे ज का इस्तेमाल हुआ है। फिर है वाई, वाई को लिखते हैं य और वाई के आगे ए है उसके लिए य पे आ की मात्रा लगा देंगे। फिर डी है, डी के लिए लिखा है द और डी के आगे ए है उसके लिए द पे आ की मात्रा लगा दी तो बन गया ज़्यादा।
ठीक है, फिर है S A R D I, S के लिए स लिखा और ए के लिए ओ का इस्तेमाल हुआ है, इसलिए स पे कोई मात्रा नहीं आएगी। फिर आर है, आर के लिए यहाँ पर आधे र का इस्तेमाल हुआ है। फिर डी है, डी के लिए द का और डी के आगे आई है, उसके लिए द पे बड़ी ई की मात्रा लगाई है, तो बन गया S A R D I सर्दी। H O T I, H को लिखते हैं ह और ओ के लिए ह पे ओ की मात्रा लगाएंगे। फिर टी को त लिखेंगे और टी के आगे आई है, उसके लिए त पे बड़ी ई की मात्रा लगा देंगे, तो बन गया होती, एच ओ टी आई होती। ठीक है, फिर है एच ए आई, एच को ह लिखा और ए आई के लिए ह पे आई की मात्रा लगा दी। ठीक है, तो बन गया है। लेकिन उसके बाद सर्दियों में ज़्यादा सर्दी होती है। ठीक है, क्लियर हुई ये चीज़? तो ये थी हमारी आज की क्लास। आई होप कि आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज़ मुझे नीचे कमेंट करके बताना। वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करके ज़रूर जाना। सभी अपने फ्रेंड्स के साथ ये वीडियो शेयर ज़रूर करना और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लेना।